टेट पास सत्ताईस हज़ार बहाली हुआ रद्द, दूसरी परीक्षा तिथि हुई जारी। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको इसी का टॉपिक को लेकर बात करने वाले। जी हाँ दोस्तों, झारखंड में जितने भी टेट पास अभ्यर्थी अभी मौजूद है, जो पहला एग्ज़ाम पार कर चुके हैं, पास कर चुके हैं और दूसरा एग्ज़ाम का वेट कर रहे हैं, तो काफ़ी सारे स्टूडेंट का कमेंट था मेरे चैनल में कि इसका वीडियो बनाइए, कब इसका एग्ज़ाम होगा और बहाली कब होगा। तो फाइनली इसका डेट जो है अनाउंस कर दिया गया। जी हाँ दोस्तों, अगर आप टेट पास है, झारखंड टेट पास अगर आप है और आपका अगला एग्ज़ाम का वेट कर रहे हैं कि कब होगा, तो आज के वीडियो में आपको इसी का अपडेट देने वाले हैं, क्योंकि इसका डेट जारी कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, जारी कर दिया गया और आपका बहाली कब होगा वो भी बता दिया गया है। तो आज के वीडियो में इसी का अपडेट आपको देने वाले। बस आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप टेट पास है तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको पूरा डिटेल में हम समझाने वाले। तो क्या खबर निकला, चलिए पूरा डिटेल में देख लेते हैं। तो बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इस रेड बटन पर क्लिक करें और बेल का आइकन ऑन करें ताकि जो भी वैकेंसी से रिलेटेड वीडियो मैं अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँच सके।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका एडवर्टाइजमेंट जो निकाला गया है हिंदुस्तान अखबार में निकल कर आ रहा है। जी हाँ दोस्तों, हिंदुस्तान अखबार में आज ही की डेट में 16 दिसंबर 2018 के अखबार में निकल कर आ रहा है, जिसमें आप देख सकते हैं आपको फ्रंट में ही देखने को मिल जाएगा। अब देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, राज्य में प्राथमिक व मध्य विद्यालय में अब लोकसभा चुनाव के बाद ही शिक्षकों की नियुक्ति की संभावना, शिक्षक बहाली पर मार्च तक रोक। जी हाँ दोस्तों, शिक्षक का बहाली जो होने वाला था, सेकंड एग्जाम जो होने वाला था टेट पास अभ्यर्थी लोग का जिसका बहाली होता, उनका जो है पोस्टपोन कर दिया गया, उनका जो बहाली पर है रोक लगा दिया गया। अब बहाली जो उनका होगा मार्च के बाद होगा, मार्च 2019 में ही उसका बहाली लिया जाएगा। तो चलिए क्या खबर निकला है पूरा डिटेल में हम आपको बताने वाले हैं। अगर आप टेट पास हैं तो ज़रूर से इस वीडियो को देखिएगा, आपके लिए गुड न्यूज है। आपका कब एग्जाम होगा, बहाली कब होगा, पूरा डिटेल में इस अखबार में समझाया गया। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। अब देखिए यहाँ पर इसका एडवर्टाइजमेंट में जो लिखा हुआ है हम आपको बताते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है, राज्य के प्राथमिक व मध्य विद्यालय में शिक्षा की नियुक्ति पर रोक लगा दी गई है। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने मार्च 2019 तक नई नियुक्ति प्रक्रिया शुरू नहीं करने का निर्णय लिया है। अब देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है कि मार्च 2019 तक नई नियुक्ति प्रक्रिया शुरू नहीं करने का निर्णय लिया है, मतलब मार्च तक इसका बहाली नहीं होगा। विभाग का कहना है कि प्रारंभिक स्कूल में शिक्षा की नियुक्ति की प्रक्रिया अप्रैल 2019 से ही शुरू की जाएगी। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो आपका बहाली, जो आपका एग्जाम सेकंड एग्जाम होने वाला है, टेट पास का पहला एग्जाम हो चुका है, उसमें सभी विद्यार्थी पास हो चुके हैं।
और जो सेकंड एग्ज़ाम होगा उनका अप्रैल से इसका शुरू किया जाना है, क्योंकि लोकसभा का चुनाव यहाँ पर बताया जा रहा है कि लोकसभा का चुनाव होने वाला है, जिस कारण इसका एग्ज़ाम पोस्टपोन कर दिया गया, बढ़ा दिया गया और इसको जो है अप्रैल 2019 में लाने की संभावना करी जा रही है। इसको लेकर प्राथमिक शिक्षा निदेशक विनोद कुमार निर्देश जारी कर दिया है। वैसे मई में होने वाली लोकसभा चुनाव को देखते हुए अब शिक्षक की नियुक्ति मई के बाद ही होने की संभावना है। राज्य सरकार के यह फैसला शिक्षक के लिए बन रही नियुक्ति नियमावली को लेकर लिया गया है। नियुक्ति नियमावली तैयार होने के अधिकतम दो से तीन महीने का समय लगेगा। ऐसी स्थिति में टेट पास, शिक्षा पात्रता परीक्षा पास अभ्यर्थी को अभी भी कम से कम साढ़े तीन महीने का इंतजार करना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए अपडेट में यह बोला जा रहा है कि आप जो शिक्षा पात्रता परीक्षा पास हो चुके हैं, आपको साढ़े तीन महीना का इंतज़ार करना पड़ेगा, तभी आपका सेकंड एग्ज़ाम लिया जाएगा और आपका बहाली होगा। राज्य सरकार प्रारंभिक स्कूल समेत अल्पसंख्यक व गैर सरकारी सहायता प्राप्त स्कूल शिक्षक की नियुक्ति नियमावली तैयार करवा रही है। नियमावली अधिकतम नब्बे दिन के अंदर तैयार कर लेना है। इस दौरान नई नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू नहीं होगी, इसके लिए जिला को भी निर्देश दिया जा रहा है। तो यहाँ पर नई प्रक्रिया शुरू करने का जो अपडेट है, यहाँ पर बताया जा रहा है कि राज्य के जिलों को भी यह निर्देश दे दिया गया है और जल्द ही इस प्रक्रिया को लिया जाएगा। लोकसभा चुनाव के बाद ही शुरू हो सकेगी नियुक्ति प्रक्रिया। अब देखिए यहाँ पर अपडेट में यह बताया जा रहा है कि लोकसभा चुनाव जब हो जाएगा उसके बाद ही शिक्षक का जितना भी इनका पेंडिंग है बहाली, वो सभी का प्रक्रिया शुरू किया जाएगा, मतलब अप्रैल 2019 में किया जाएगा। प्राथमिक व मध्य विद्यालय में नई नियुक्ति प्रक्रिया लोकसभा चुनाव के बाद ही शुरू हो सकती है। नई नियुक्ति पर शिक्षा विभाग की रोक मार्च 2019 तक ही है। मतलब यहाँ शिक्षा विभाग का जो रोक है वह मार्च 2019 तक ही रहेगा। उसके बाद अप्रैल से इसका बहाली शुरू कर दिया जाएगा, जबकि मार्च महीने में ही लोकसभा चुनाव की घोषणा हो जाएगी और आचार संहिता लग जाएगी। ऐसी स्थिति में अप्रैल मई में भी नई नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होने की संभावना कम नज़र आ रही है। तो बताया जा रहा है कि जो चुनाव होने वाला लोकसभा का, उसका घोषणा कर दिया जाएगा। कब होगा तो मार्च महीना तक उसका घोषणा होगा, जिस कारण शिक्षा का यहाँ पर जो भी बहाली होने वाला है उसका रोक लगाया गया है और साथ ही साथ इसका संभावना भी जताया जा रहा है। अब देखिए कितना पद पर बहाली होगा वो बताते हैं। सत्ताईस हजार पद पर होगी नियुक्ति। जी हाँ, सत्ताईस हजार पद पर नियुक्ति होगी। राज्य में प्राथमिक और मध्य विद्यालय में नई नियुक्ति प्रक्रिया करीब सत्ताईस हजार पदों पर शुरू हो सकती है। इसमें प्राथमिक व मध्य विद्यालय अपग्रेड उत्क्रमित हुए स्कूल में जहां शिक्षकों के पद पर सृजन होगा, वहीं पूर्व की नियुक्ति प्रक्रिया में खाली रह गए पदों पर ही नियुक्ति प्रक्रिया शुरू हो सकेगी। नियुक्ति के अंतिम पद पर संख्या स्कूल को विलय और रेशनलाइजेशन बाद तक तय की जाएगी।
तो यहाँ पर अपडेट में बताया जा रहा है कि मध्य विद्यालय में अपग्रेड उत्क्रमित हुए स्कूल में जहाँ शिक्षक के पदों का सृजन होगा, वहीं पूर्व की नियुक्ति प्रक्रिया खाली रह गई है, उसी पद पर यहाँ पर बहाली लिया जाएगा और लगभग सत्ताईस हज़ार पदों पर बहाली होने वाला है। तो यही छोटा सा अपडेट यहाँ पर निकाला गया है। अब देखिए कौन से स्कूल में कितना शिक्षक अभी कार्यरत है वो आपको यहाँ पर आंकड़ा दिया जा रहा है। जैसे कि पहला देखिए पैंतीस हज़ार एक सौ इक्यानवे प्राथमिक व मध्य विद्यालय में झारखंड में अभी है संतावन हज़ार आठ सौ बासठ शिक्षक अभी कार्यरत है इन स्कूलों में। सत्ताईस हज़ार शिक्षक को भी पद खाली वर्तमान में है, तो सत्ताईस हज़ार पद अभी खाली बताया जा रहा है और पैंतीस हज़ार एक सौ इक्यानवे प्राथमिक व मध्य विद्यालय में और संतावन हज़ार आठ सौ बिरासी शिक्षक अभी कार्यरत इन स्कूलों में बताया जा रहा है। उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ, दो हज़ार सोलह में नियुक्त हुए थे पंद्रह हज़ार छः सौ अड़सठ शिक्षक। अब देखिए यहाँ पर अपडेट में कुछ आंकड़ा निकाला गया और बताया जा रहा है कि 2016 में जो है पंद्रह हज़ार छः सौ अंठानवे शिक्षक नियुक्त हुए थे और ये कहाँ हुए थे, कौन से के क्लास में हुए थे, चलिए हम पूरा डिटेल में जान लेते हैं। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ अपडेट में, राज्य के प्राथमिक व मध्य विद्यालय में 2016 में टेट पास पंद्रह हज़ार छः सौ अड़सठ शिक्षकों की नियुक्ति हुई थी। इनमें क्लास एक से पाँच के स्कूल में बारह हज़ार चार सौ छियासी और क्लास छः से आठ के स्कूल में तीन हज़ार दो सौ बारह शिक्षक की नियुक्ति हुई थी। 2016 में टेट पास परीक्षा क्लास एक से पाँच में सोलह हज़ार पाँच सौ तीस अभ्यर्थी और क्लास छः से आठ में छत्तीस हज़ार तीन सौ सात अभ्यर्थी पास हुए थे, जो नई नियुक्ति प्रक्रिया में शामिल होंगे। वहीं राज्य सरकार द्वारा टेट पास अभ्यर्थी प्रमाण पत्रों की वैधता पाँच साल से बढ़ाकर सात साल करने 2013 में टेट पास किए गए अभ्यर्थी की नई नियुक्ति प्रक्रिया में शामिल हो सकेंगे। 2016 की नियुक्ति प्रक्रिया के बाद 2013 में टेट पास करीब पचास हज़ार छः सौ अभ्यर्थी की नियुक्ति अभी नहीं हुई है। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो उनका प्रमाण पत्र जो 2013 में जिनका भी टेट पास हुए थे वो लोग का प्रमाण पत्र पाँच साल का था, लेकिन उसे सात साल कर दिया गया है, जिस कारण सीटों की संख्या बढ़ गई है। लगभग पचास हज़ार सीट यहाँ पर हो गया है और 2019 में लगभग इन सभी लोगों का बहाली जो इनका पेंडिंग रह गया है वो इसे अप्रैल महीना में चालू किया जाएगा। जिनका भी यहाँ पर नाम आएगा उन लोगों को यहाँ पर एग्ज़ाम लिखना पड़ेगा और जो लोग सेकंड एग्ज़ाम लिखेंगे और उसमें पास होंगे वही लोग का बहाली यहाँ पर लिया जाएगा। और लगभग सीटों की संख्या यहाँ पर बताई जा रही है सत्ताईस हज़ार। जी हाँ, सत्ताईस हज़ार पदों पर लगभग यहाँ पर बहाली इस बार लिया जाना है। तो यही छोटा सा अपडेट निकाला झारखंड सरकार की तरफ से और यहाँ पर अपडेट में बता दिया गया है कि शिक्षक का बहाली में जो है अभी से थोड़ा सा आपको रुकना पड़ेगा, अभी ब्रेक लगा दिया गया है और इसे थोड़ा सा रद्द कर दिया गया है कुछ महीना के लिए। तो आप लगभग साढ़े तीन महीना का इंतजार कर लीजिए, आपका एग्ज़ाम जल्दी से जारी कर दिया जाएगा। तो जब भी जारी होगा उसका वीडियो सबसे पहले आपको हमारे चैनल पर ही मिलेगा। तो अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करके बेल का आइकन दबा दीजिए। उससे क्या होगा, हम जो भी वीडियो अपलोड करेंगे आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही अपडेट देंगे। अगर वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए आज के लिए इजाज़त चाहूँगा, कल फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। नमस्कार।